kisan andolan की वजह से Delhi एन सी आर के लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी यू पी के किसानों ने Delhi के अलग अलग बॉर्डरों को सील कर दिया है, जिससे एन सी आर से Delhi आने जाने वाले लोगों को काफी परेशानी हो रही है। यही नहीं, अब कुछ खाप पंचायतें भी मैदान में कूदने जा रही हैं, जिससे आने वाले दिनों में Delhi का दरवाजा पूरी तरीके से बंद होने का डर सताने लगा है। वहीं बॉर्डर सील होने की वजह से दूसरे राज्यों से खाने पीने के सामान भी Delhi नहीं आ पा रहे हैं, जिससे Delhi एन सी आर में फल और सब्जियों के दाम बढ़ने लगे हैं।
कितने घंटे हो गए यहाँ पर रुके हुए?
सर जी कह तो रहा हूँ कि कल सुबह ही से यहाँ है।
ग्यारह बजे से
कुछ बता रहे हैं कि कब तक रोक के रखेंगे आपको?
अब तो कोई सर डिमांड कोई सर डिमांड है नहीं कि कब तक यहाँ रहेंगे, कुछ बता ही नहीं रहे।
सर। ये ये तो सर फैसला होने के बाद बता रहे हैं, डिवाइडर हटेगा। हम लोग Delhi में जाना भी जरूरी, डिस्ट्रीब्यूटर का माल है अल्ट्राटेक, यहीं द्वारिका मोड़ में डंप हमारा है, वहीं गाड़ी खाली होती है।
कितने ट्रक यहाँ पे रखे फंसे हुए हैं इस तरीके से?
ये तो यहाँ जो है छः ट्रक इसका अंदर है, इसको अंदर तो छः ट्रक दिखाई दे रहा है। उसमें एक ये बाहर की गाड़ियाँ हैं, एक छरिया लेकर आई है, दो हमारे अल्ट्राटेक के दो।
आपने देखा कि किस तरीके से ट्रक के ड्राइवर परेशान हैं, जो सैकड़ों किलोमीटर दूर ट्रक से Delhi पहुंचे, इनको सामान अनलोड करना था, फिर इनको अपने गंतव्य स्थान पे जाना था, लेकिन इन्हें पता ही नहीं है कि कितने घंटे रुकना है, क्या खाना है, क्या पीना है, कहाँ रहना है। और इस तरीके से एक दो नहीं बल्कि दस पंद्रह से ज़्यादा ट्रक यहाँ पे खड़े हैं और ट्रक ड्राइवर परेशान हैं।
मुंबई में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दौरे का एन सी पी ने विरोध किया। अपने इस दौरे के दौरान उन्होंने यू पी में फिल्म सिटी बनाने के लिए कई फिल्मी हस्तियों से मुलाकात की, जिस पर महाराष्ट्र की महाआघाड़ी सरकार में शामिल पार्टियां आग बबूला हो गईं। और इसी कड़ी में एन सी पी भी उनके मुंबई दौरे के विरोध में सड़क पर उतर आई। योगी आदित्यनाथ मुंबई के जिस होटल में थे उसके बाहर एन सी पी के कार्यकर्ताओं ने जमकर हंगामा किया। इस विरोध प्रदर्शन में महिला कार्यकर्ताओं ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। पुलिस ने पहले सड़क पर हंगामा कर रहे लोगों को समझाने की कोशिश की और जब वो नहीं माने तो उन्हें जबरन हटाना शुरू कर दिया। कुछ कार्यकर्ताओं को तो पुलिस ने गाड़ी में बैठा दिया, लेकिन महिला कार्यकर्ताओं को हटाने में उनके पसीने छूट गए। इस बीच एक महिला कार्यकर्ता तो उनसे भिड़ गई।
योगीच्या राज्यामध्ये महिलांवर सुरक्षित नाही।
कुछ देर तक तो वो पुलिस वालों से बहस करती रही, लेकिन बाद में उस महिला कार्यकर्ता को जबरदस्ती गाड़ी में बैठाकर वहां से ले जाया गया।